नमस्कार दोस्तों, VINU KITCHEN में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे kachri ka aachar, यानी राजस्थान का फेमस अचार है और बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होता है। तो मैं छोटी काचरी का आचार बना रही हूँ, इससे बड़ी भी आती है, यानी फूट आती है, उनका भी अचार बनता है, लेकिन इनका ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। ये खट्टी मीठी सी आती है, बहुत ही स्वादिष्ट अचार बनता है इनका। तो हम पकी हुई सी ये ले लेंगे, खूब मार्केट में आ रखी है, सीजन है इनका। और इनके साथ में लाल मिर्च होती है, जो हरी लाल मिर्च होती है गीली वाली, वो मैं ये लूँगी इनके साथ। इस, इसके साथ ही ये kachri ka aachar ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है और हम इसको लंबे टाइम तक भी रख सकते हैं, यानी साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। तो सबसे पहले हम काचरी को काट के तैयार करेंगे। तो एक थाली ले लेंगे ऐसे बड़ी सी, क्योंकि हम काचरी को सुखाएंगे। तो सबसे पहले ये काचरी काट के तैयार करेंगे हम। तो इनका ये जो आगे की नोक आती है हम हटा देंगे और उसके बाद इसको आप जैसे बड़ी ज़्यादा बड़ी हैं तो थोड़ा इसका चार भाग कर लेंगे, नहीं दो तीन भाग भी कर सकते हैं। तो मैं इस तरह से काट रही हूँ इसको, आप कैसे भी काट सकते हो। और इसको हम चख भी लेंगे क्योंकि ये कड़ी भी आ जाती है, बाकी ये पकी हुई है फिर भी हम चख के डालेंगे, क्योंकि एक भी काचरी अगर कड़ी आ गई तो फिर हमारा अचार ख़राब हो जाएगा पूरा। तो ये मीठी है, फिर हम इस तरह से इसको सारा काट लेंगे। आपके पास बच्चा हो तो उसको थोड़ा थोड़ा बीज आप दे के उसको भी चखा सकते हो ये। तो सारी काचरी हमें इसी तरह चख के काटनी है, ये नहीं कि एक चख ली, क्योंकि एक भी आ गई तो सारा अचार ख़राब हो जाएगा। ये मैंने एक के जी काचरी ली है और इसमें कम से कम ये बीस तीस मिर्च हैं, ये ऐसे ही लिए। अब इसको इसी तरह से काट के तैयार करेंगे और मिर्च को भी काट लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने काचरी को काट के तैयार कर लिया है। आप जितने चाहो इसके पार्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। और मिर्च भी मैंने काट ली है, मिर्च मैंने दो भाग में काटी है, छोटी मिर्च थी तो इसका दो भाग कर लिया वैसे ही बीच में से। और ये लाल वाली मिर्च है, इससे ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप चाहो तो ग्रीन वाली भी इसमें डाल सकते हो। और इसकी मैंने ये नोक हटा दी है मिर्च की, और काचरी के ये आगे का ये भी हटा दिया है, नाकू भी। और अब हम इसमें हल्दी और नमक डालेंगे और फिर इसके हम धूप में रखेंगे। और काटने से पहले काचरी को अच्छे से धो लेंगे, मिर्च को भी अच्छे से धो लेंगे और इनका पानी अच्छे से सुखा लेंगे हम, उसके बाद ही हम काटेंगे। तो ये मैंने एक चम्मच हल्दी ली है, ये हल्दी इसमें डालेंगे हम। और एक चम्मच ही मैं नमक डाल रही हूँ। एक के जी थी ये काचरी मेरी, बाद में हम और एडजस्ट कर लेंगे जब इसका अचार बनाएंगे। अभी तो इसको हम इस तरह से मिला के धूप में रखेंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी होता है, जो इसका जूस होता है, वो सूख जाए और अचार लंबे टाइम तक चले और टेस्टी भी बने। और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसको धूप में रखेंगे। अब धूप पे डिपेंड करता है, अगर तेज़ धूप है तो ये दो घंटे में ही तैयार हो जाती है, अगर तेज़ धूप नहीं है, बारिश का टाइम है, तो ये तीन चार घंटे में भी लग सकते हैं। तो मैं इसको धूप में रख दूँगी और इसका पानी सूख जाए, बस ये थोड़ी सूखी सूखी सी हो जाए, मॉइस्चर नहीं रहे इसमें। तो इस तरह से मिला के हम अच्छी तरह मिला देंगे इसमें हल्दी और नमक और फिर धूप में रख देंगे इसको। अगर आपकी धूप अवेलेबल नहीं है तो पंखे की हवा में भी इसको रख सकते हो। जैसे आपको शाम को अचार बनाना है तो आप सुबह काट के रख सकते हो, सुबह बनाना है तो शाम को ही काट के रख सकते हो। तो ये पंखे की हवा में भी आसानी से तैयार हो जाती है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इनको धूप में सुखा लिया है। धूप इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी, इसलिए तीन चार घंटे के लिए मैंने इनको धूप में सुखा दिया था। अच्छी धूप होती है तो दो घंटे में ही तैयार हो जाती है। और इस तरह से सुखाना है, यानी ज़्यादा अच्छी तरह भी नहीं सुखाना है इसको कि एकदम ये सूख जाए, बस इसकी हल्की सी नमी निकल जाए। ये आप देख रहे हो, अच्छे से देख सकते हो, इसको साफ दिखाई दे रही है, यानी इसका जो पानी था एक्स्ट्रा वो सूख गया है। और इसके मसाले मैं आपको बता देती हूँ। ये मैंने एक चम्मच नमक लिया है, एक चम्मच मैं पहले इसमें ऐड कर चुकी हूँ। आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा नमक कम ज़्यादा कर सकते हो। एक चम्मच हल्दी हमने पहले डाल ली थी, एक चम्मच अब ले रहे हैं। दो चम्मच लाल मिर्च ली है। आप सोच रहे हो कि लाल मिर्च इतनी कम कैसे एक किलो काचरी में, क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे हरी ये जो लाल वाली गीली मिर्च है ये ऐड कर ली हैं, तो ये भी तीखी होती हैं, तो इससे ये बैलेंस हो जाएगा मिर्च यानी तीखापन। और ये लिए दो चम्मच जीरा, और आप इसमें कलौंजी भी ले सकते हो। मैं कलौंजी यहाँ पे ले नहीं रही हूँ, कलौंजी से भी अचार में टेस्ट बढ़ जाता है, लेकिन मैं कलौंजी कहीं रख के भूल गई तो मेरे को मिली नहीं, और शाम का टाइम है, मार्केट भी बंद हो गया, तो सुबह मैं इसमें बाद में ऐड कर दूँगी। तो आप इसमें दो चम्मच कलौंजी भी डाल देना। और यहाँ पे मैंने लिया है चार सौ ग्राम तेल। तो तेल मैंने गैस पे चढ़ा रखा है और तेल ऑलरेडी गर्म हो गया है, तेल से धुआँ आने लग गई। अब इसमें ये जीरा ऐड कर देंगे और गैस बंद कर देंगे। गैस बंद करके हम इसको पाँच मिनट के लिए हल्का सा ठंडा करेंगे, ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, यानी बिल्कुल ठंडा भी नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा ठंडा हो जाए बस। ये सिर्फ पाँच मिनट के लिए इसको ठंडा करेंगे, उसके बाद हम ये इसमें मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट के लिए मैंने इसको ठंडा कर लिया। ज़्यादा ठंडा नहीं करना हमें, नहीं तो काचरी क्या है सॉफ्ट नहीं होती, फिर इसमें हम सुखा लेते हैं इनको पहले, इसलिए तो ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। अब इसमें हम धीरे धीरे ये काचरी और मिर्च जो ली थी वो ऐड कर देंगे। केयरफुली ऐड करना क्योंकि तेल का काम है, कहीं जल वल ना जाए। और ये मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, यानी सरसों का तेल लिया है। हो सके तो सरसों का ही तेल लेना, मैं तो यही सजेस्ट करूँगी, क्योंकि सरसों का तेल हमारे शरीर के लिए भी बेस्ट होता है और अचार इसमें ही स्वादिष्ट बनता है। और चाहिए अपन कोई भी तेल में अचार बना ले बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनता, इसके जैसा नहीं बनता है। अच्छा तो बनता है लेकिन इतना अच्छा नहीं बनता जितना अच्छा सरसों के तेल में बनता है। और ये सारा हम इसमें ऐड कर देंगे। केयरफुली ऐड करना, मैं बार बार बता रही हूँ क्योंकि ये तेल बहुत ही गर्म होता है। और जो नीचे काचरी के बीज बचे हुए थे मैंने रख लिया है उनको। और वैसे तो ये खाने में टेस्टी लगते हैं। जो मोटी वाली काचरी हम लेते हैं, बड़ी वाली फूट, उसके बीज हम हटा देते हैं, ये वाले हटाते नहीं हैं, ये टेस्टी लगते हैं। अब इसमें मसाला भी मैं ऐड कर देती हूँ साथ के साथ ही। तो ये हल्दी हम ऐड कर देंगे और ये नमक भी ऐड कर देंगे। और इसी टाइम आप कलौंजी भी ऐड कर देना, किरायता भी उसको बोलते हैं, जो अचार में स्पेशली डाली जाती है। और ये मिर्च भी हम ऐड कर देंगे इसमें। आप चाहो तो कलर के लिए इसमें कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हो, थोड़ी सी एक चम्मच, उससे और भी अच्छा कलर आ जाता है।
अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रात भर रख देंगे। उसके बाद हम इसको साफ़ सूखे डब्बे में डाल के रख देंगे और साल भर इस अचार को खा सकते हैं हम, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता और बहुत ही टेस्टी अचार बनता है। ये फेमस है, राजस्थान का देसी अचार है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।